वेलकम फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आज जिस वैकेंसी की हम बात करेंगे वो यहाँ पर NHPC लिमिटेड की तरफ से है। तो यहाँ पर NHPC एंड इसका जो जॉइंट वेंचर है NHDC लिमिटेड, दोनों की तरफ से यहाँ पर जो है वैकेंसी है, जो कि यहाँ पर कुल मिलाकर आपको 269 वैकेंसी यहाँ पर कुल आपको देखने को मिलेगी सभी ब्रांचों की मिलाकर। एंड यहाँ पर जो वैकेंसी है वो यहाँ पर training engineer and training officers की है, जो कि यहाँ पर गेट 2023 जो आपका स्कोर है उसके आधार पर डायरेक्ट भर्ती यहाँ पर की जाएगी। तो आगे हम फटाफट से बात कर लेते हैं जो भी इसके टर्म्स कंडीशन एंड क्राइटेरिया रहेगा उनके बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर वैकेंसी, सैलरी आदि की यहाँ पर बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो सिविल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर जो वैकेंसी है उसके लिए यहाँ पर आपके पास civil engineering से डिग्री यहाँ पर आपके पास होनी चाहिए। इसके लिए जो एज यहाँ पर जो मांगी गई है मैक्सिमम एज जो कि 26 मार्च 2024 के हिसाब से काउंट होगी, वो आपकी होनी चाहिए यहाँ पर 30 ईयर। तो ये चीज़ आप यहाँ पर देख लें। और यहाँ पर सैलरी भी आपको 3% के ईयरली इंक्रीमेंट के साथ यहाँ पर मिल जाती है, जो कि पचास हज़ार से लेके वन लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ तक यहाँ पर जो है आपको मिल जाएगी। तो इसी तरह से यहाँ पर ये सेम कंडीशन के साथ सिविल इंजीनियर के लिए वैकेंसी है, मैकेनिकल के लिए है, इलेक्ट्रिक वालों के लिए है। बाकी आप अपनी अपनी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसको यहाँ पर आप जो है नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके अच्छे से और समझकर यहाँ पर देख लें। तो बात करते हैं यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की। जैसा हमने ऊपर बात की कि टोटल वैकेंसी यहाँ पर 269 है, जो कि किस तरह से यहाँ पर रहेगी उसकी बात करें तो यहाँ पर जो ट्रेनिंग इंजीनियर की जो वैकेंसी यहाँ पर है NHPC and NHDC की मिला करके, तो वो यहाँ पर जो है 80 वैकेंसी यहाँ पर NHPC, जो कि ये सिविल इंजीनियर्स के लिए हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, ये यहाँ पर 80 वैकेंसी NHPC में है। बाकी 11 वैकेंसी जो है यहाँ पर NHDC की तरफ से है। तो इस तरह से सिविल इंजीनियर की मिला के टो, टोटल यहाँ पर 91 वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी। तो अच्छी खासी वैकेंसी यहाँ पर आप लोगों के लिए यहाँ पर जो है रहेगी। इसी तरह से यहाँ पर आप इलेक्ट्रिक इंजीनियर्स मैकेनिकल वाले भी यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें आपको दे, देखने को मिल जाएगा कि NHPC की तरफ से यहाँ पर वैकेंसी है, कुछ वैकेंसी है NHPC एंड NHDC दोनों की तरफ से भी यहाँ पर है। तो इस तरह से कुल मिलाकर ये 269 वैकेंसी है। साथ ही साथ यहाँ पर आप कैटेगरी वाइज भी यहाँ पर जो डिवाइडेशन है वो यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें सिविल इंजीनियर्स के लिए जो 34 एंड 5 यानी टोटल कुल मिलाकर 39 जो वैकेंसी वो यहाँ पर अनरिजर्व जनरल कैटेगरी है। इसके अलावा EWS, OBC, SC और ST के सारी मिलाकर के वैकेंसी है। तो इस हिसाब से आप यहाँ पर देख लें। साथ ही साथ PWBD की जो गाइडलाइन है किस तरह से लोग यहाँ पर जो अप्लाई कर सकते हैं वो भी इन्होंने यहाँ पर दे रखा है। तो यहाँ भी आप अपना कोड जो है वो मैच करके जो है अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं, पूरी टर्म्स कंडीशन को यहाँ पर जो है देख के। तो आगे बढ़ते हैं और अब यहाँ पर देख लेते हैं जो आपको कंपेंसेशन एंड सैलरी वगैरह मिलेगी, जैसा कि ऊपर भी इन्होंने यहाँ पर दिया हुआ था। साथ ही साथ यहाँ पर हम और बात करें तो यहाँ पर जो अप्रोक्स जो CTC है वो आपका 15 लाख पर एनुअल पर एनम यहाँ पर जो है आपका रहेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 15 लाख का यहाँ पर रहेगा। बाकी टर्म्स कंडीशन जो भी आपका ग्रेड पे है, ये जॉब के बाद जो भी आपको जिस तरह से डिसाइड किया जाएगा वो यहाँ पर आपका रहने वाला है। प्लेसमेंट की यहाँ पर बात करें तो जो भी इनकी ब्रांच जहाँ भी इनका वर्किंग जो इनके ऑफिस है मेन मेन, वहाँ पर जो है आपको जो पोस्टिंग यहाँ पर दी जाएगी सिलेक्शन होने के बाद।
Selection process की यहाँ पर बात करें, सबसे मेन चीज़ यहाँ पर आती है जिसमें इन्होंने दे रखा था कि यहाँ पर जो गेट स्कोर है वो यहाँ पर आपका रहेगा। गेट स्कोर 2023 के आधार पर यहाँ पर ये भर्ती होगी, तो गेट स्कोर का जो यहाँ पर वेटेज निकाला जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर group discussion and personal interview आपका होगा और उसी क्राइटेरिया के आधार पर फिर जो है यहाँ पर फाइनल सिलेक्शन दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप वेटेज देख सकते हैं, 75% वेटेज यहाँ पर लिया जाएगा गेट का, बाकी यहाँ पर 25% में बाकी के यहाँ पर जो इन्होंने group discussion, interview, personal interview आदि दे रखे वो यहाँ पर होंगे। तो आपकी अगर कट ऑफ यहाँ पर अच्छी गई थी 2023 गेट स्कोर में या फिर आपकी परसेंटेज वहाँ पर अच्छी है तो आपको जो है चांस यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आपके यहाँ पर रहेंगे सेलेक्ट होने के। तो आप ज़रूर से यहाँ पर अप्लाई करके जो है ट्राई ज़रूर करें। बाकी जो भी बेसिक्स या टर्म्स कंडीशन इन्होंने दे रखी है ये भी आप एक बार ज़रूर से देख लें। छोटी छोटी चीज़ें जो आपके काम की है वो आपसे मिस ना हो, इसके लिए आप इसको जब भी अप्लाई करें तो उससे पहले एक बार देख के जो है अप्लाई कर दें। बाकी जो मेन मेन चीज़ें थी उसके बारे में हम यहाँ पर जो है देख ही रहे हैं। तो इसके बाद बात आती है कि आपको कितनी क्या फीस यहाँ पर पे करनी है, कौन से जो है एज में वगैरह में रिलैक्सेशन यहाँ पर मिलते हैं। तो आप देख पाएंगे यहाँ पर गवर्नमेंट की जो टर्म्स कंडीशन के हिसाब से, गवर्नमेंट इंडिया की जो गाइडलाइन है उसके हिसाब से जो भी यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन यहाँ पर मिलता है वो सारी चीज़ें यहाँ पर लागू होती है। तो इसके हिसाब से जो भी रिजर्व कैटेगरी वाले कैंडिडेट है वो यहाँ पर इन चीज़ों को देख लें अप्लाई करने से पहले, ताकि अप्लाई करते टाइम पर किसी तरह की कोई भी जो है गलती आपसे यहाँ पर ना हो। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी आप ध्यान रखें, जैसा कि आमतौर पर अधिकतर पीएसयू में यहाँ पर होता है कि एक सर्विस बॉन्ड वो भी आपसे जो है भरवाया जाएगा। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो इनकी गाइडलाइन एंड टर्म्स कंडीशन के अनुसार जो सर्विस बॉन्ड है वो यहाँ पर रहेगा, तो वो भी बेसिक्स यहाँ पर चीज़ है, पता ही होगा आपको जो ज़्यादातर पीएसयू में यहाँ पर ये एप्लीकेबल रहता है। तो आगे यहाँ पर बात करें अप्लाई आपको कैसे करना है, सबसे मेन चीज़ यहाँ पर है, इस चीज़ को आप यहाँ पर ध्यान से देखें। सबसे पहले तो आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है और उसके बाद वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा अप्लाई करने के लिए। तो उसी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हुए, जो कि स्टेप्स इन्होंने यहाँ पर दे रखी है, ये बेहतर होगा आप इसको डाउनलोड करके और अच्छी तरह से यहाँ पर समझ लें। बताने में आपको इतनी चीज़ें यहाँ पर याद हो नहीं पाएगी, इसके लिए आप जो है ध्यान से इसको जब भी आप इसको नोटिफिकेशन को डाउनलोड करें और उसके बाद अच्छे से समझ कर और आराम से जो है अप्लाई यहाँ पर कर दें। फीस की बात करें तो फीस आपको यहाँ पर छः सौ रुपये की यहाँ पर पे करनी है, जो कि जनरल कैटेगरी आदि के लिए यहाँ पर रहेगी। एस टी एस सी के लिए किसी तरह की कोई भी फीस यहाँ पर जो है नहीं रहेगी। बाकी के जो डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने हैं और भी चीज़ें जो आपके काम की आप यहाँ पर जो यूज करेंगे उनकी साइज़ क्या होगी, कौन सा फॉर्मेट होगा, सब चीज़ें इन्होंने यहाँ पर दे रखी है। तो ये चीज़ें आप यहाँ पर देख कर अपने डॉक्यूमेंट जो है सारे के सारे जो है आप तैयार कर लें। और बाकी की बेसिक छोटी मोटी यहाँ पर गाइडलाइंस जो नॉर्मल से यहाँ पर रहती है वो भी आप यहाँ पर देख पाएंगे। तो इसमें डेट की यहाँ पर बात करें तो ओपनिंग जो डेट है ऑनलाइन पोर्टल की वो 6 मार्च 2024 को जो है ओपन हो गया है, यानी कि आप जाकर के अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं, जो कि 26 मार्च 2024 तक यहाँ पर चालू रहेगा। तो इन डेट्स का जो है आप ज़रूर से यहाँ पर ध्यान रखें।
और इन डेट के अंदर अंदर ही जाके फटाफट से अप्लाई कर दे। ऑफिशियल लिंक पर आप डायरेक्ट जा सकते हैं या आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स को फॉलो करें, वहाँ पर भी टाइम से टाइम जो भी अपडेट है वो हम डालते रहते हैं। बाकी आप जो NHPC है इसके भी ऑफिशियल चैनल पर जाकर वहाँ से भी जो इनकी चीज़ें हैं जो भी आपके लिए यूजफुल हो सकता है वो चीज़ें वहाँ पर जाकर आप पता कर सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, बाकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेना और इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के जो है आप इसके लिए अप्लाई कर दें। तो ठीक है फ्रेंड्स, बाकी इसी तरह न्यू जॉब अपडेट एंड वैकेंसियों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को एंड बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।